करण जौहर पर कई आउटसाइडर्स का Career बर्बाद करने का इल्जाम लगा। सुशांत सिंह राजपूत की डेथ के बाद भी ये इल्जाम लगे और रिसेंटली करण जौहर ने खुद ने एक्सेप्ट किया कि वो अनुष्का का Career बर्बाद करना चाहता था। इन आरोपों से करण जौहर की हालत ये हो गई है कि इज्जत की धज्जियां उड़ गई है और करण जौहर को अब जाना जाता है ग्रुपिज्म के लिए और इस बात के लिए कि ये तो बस स्टार किड्स के साथ ही काम करेगा, आउटसाइडर्स के साथ काम नहीं करेगा। इसका असर करण की सिर्फ इमेज पर नहीं बल्कि उसकी फिल्मों पर भी पड़ा है और कई लोग हैं जो अब करण जौहर की फिल्मों को boycott करने की बात करते हैं। film अच्छी भी होगी तो भी लोग इस film को इसलिए नहीं देखना चाहते क्योंकि करण जौहर पक्षपात करते हैं। अब अपनी इस खराब हुई इज्जत को रीवैम्प कर रहे हैं करण जौहर। अपनी इस इज्जत को फिर से बनाने के लिए करण जौहर ने एक आउटसाइडर का सहारा लिया है। इस आउटसाइडर को करण जौहर पहले Unprofessional कहकर अपनी film से आउट कर चुके थे और धर्मा प्रोडक्शन से ब्लैकलिस्ट कर चुके थे। मैं बात कर रही हूं kartik aaryan की। kartik aaryan के साथ करण जौहर एक टाइम पर Dostana 2 बना रहे थे, लेकिन अचानक से ये film बंद हो जाती है और करण जौहर की तरफ से खबरें आती है कि कार्तिक Unprofessional है, बहुत ज्यादा पैसा मांग रहा है। इसके बाद करण जौहर ने कहा था कि Dostana 2 में किसी और को लेंगे, लेकिन किसी और के साथ Dostana 2 का अनाउंसमेंट आज तक नहीं हुआ। अब इसी बीच रिसेंटली मुंबई में करण जौहर और kartik aaryan को एक साथ स्पॉट किया गया, दोनों की एक मीटिंग हुई और कहा जा रहा है कि ये मीटिंग एक प्रोजेक्ट के लिए हुई है। तो कह सकते हैं कि आने वाले टाइम में करण जौहर kartik aaryan को लेकर किसी नए प्रोजेक्ट की शुरुआत करें। करण जौहर और kartik aaryan को एक साथ एक जगह पर देखकर लोगों का यही कहना है कि करण जौहर अब अपनी खराब हुई इज्जत को ऐसे ही बचाने की कोशिश कर रहा है। पहले आउटसाइडर्स का Career बर्बाद किया और अब आउटसाइडर्स को इस्तेमाल करके अपना Career बना रहा है। हम सब जानते हैं कि इस वक्त इंडस्ट्री में यंग एक्टर्स में अगर बॉक्स ऑफिस पर रिटर्न की कोई गारंटी देता है तो वो kartik aaryan ही है। kartik aaryan के पास इस वक्त बड़े-बड़े प्रोजेक्ट है और बड़े-बड़े film मेकर्स kartik aaryan को कंसिडर कर रहे हैं। ऐसे में करण जौहर को भी कार्तिक के पास आना ही पड़ा।